ओ काल भैरवाई नमा बगवान भैरोनार जी का जो वार्शिक फेस्टिवल होता है हर साल वो इस साल आज से इसका शुब अरंब हो गया है तीस तारीक से तीस नुमंबर से ये फेस्टिवल छे दिसंबर तक चलेगा हर दिन यहां पे रंगा रंग कोई न कोई प्रोग्राम रहेगा जैसे आज हमने पीरों फकीरों का बंडारा लगाना है और जितने भी संगत है और बजार में जितने भी भक्तिजन है वो सारा परसाथ ग्रहन करेंगे इसके बाद तीन तरी को एक बाइकर्स रैली निकाली जाएगी वो बाइकर्स रैली पूरे जमूं met चकर लगाइगी और हर चौंक में भगवान भैरौनाजी का गुनगान करेगी ये भगवान भैरौनाजी भगवान शिव के पांचमें रुदर रवतार है उसी दिन तीन दिसंबर अविवार को साएं यहां पे आठ वजे से लेके बारा वजे तक शी बिवा किया जाएगा यह शी बिवा जंगमों द्वारा किया जाएगा बंडारे का अरेंजमेंट उस दिन भी है बक्त जंग जो भी आएंगे वो उस दिन पर साथ यहींपे ग्रहन करेंगे और भगवान शिव का गुन गान सुनेंगे चार तरीकों यहां पे पूजा की जाएगी कि हमारा भारत और उंचायों की तरम जाए जैसे उंचाईयों की तरफ बढ़ रहा है और उंचाईयों की तरफ जाए भगवान काल भहरवजी के जैकारे लगाए जाएंगे जैश्री राम के जैकारे लगाए जाएंगे मंदिर पड़सर में पांच तारीकों यहां पे विरादरी मेल होगी और वरत भी होगा जो बगवान काल भहरवजी का वरत रखना चाते हैं वो बगवान काल भहरवजी का वरत भी रख सकते हैं बगवान काल भहरवजी का वरत वैसे ही रखा जाता है जैसे बगवान शिव का वरत हम रखते हैं एक वक्त जन्द दूर दूर से उस दिन यहां पे पहुंचते हैं, मंदिर की डैकॉरेशन देखने पहुंचते हैं, तो बगवान काल भहरव जी की करीपा पूरे भारत पर बनी रहे, भारत हमारा और उन्चाईयों की तरफ जाए, यह मनों काम न लेके यहां पे पांच तरीक को पुजा की जाएगी, अन्त में यही कहूंगा कि बगवान काल भहरव जी पूरे भारत पर अपनी ख्रीपा बनाएं, हमारा देश और उन्चाईयों की तरफ लेके जाएं, एक जरूरी सूचना आपके मादियम से देना चाहता हूं, कि चार, पांच और शे को पूरा जमू अपने घर के बाहर, पूरा भारत अपने घर के बाहर, अपनी चोकर पे दो सर्सों के तेल के दीपक प्रजलित करें, जिससे उनको काफी फाइदा होगा, घर में कोई भी वादा होगी, वो दूर होगी, ऐसी मानेता है कि बगवान काल भहरव जी का फेरा उस दिन हर घर में होता है, जिनोंने दीपक जगाकर उनको निमंतरन देना होता है, वो निमंतरन दे सकते हैं, बगवान काल भहरव जी का जो वरत है, वो आपको जैसे मैंने बताया कि पांच तरीकों होगा, उस दिन मीठा ही खाना है, फूलों की सजावट एक तरीक से शुरू हो जाएगी, जो चार तरीकों कम्प्लीट हो जाएगी, डेकॉरेशन सारी, और पूरे जम्मू से यही निवेदन है मेरा, कि वो बगवान काल भहरव जी के मंदीर में आएं, माथा टेकें, पर साथ ग्राहन करें, पुन्य के भागी बनें, साल में ये जो एक दिन आता है, इसका जरूर जो लाब उठाएं, जाई करती है, तो जोसरे किसी ने अगर कोई योगदान देना है, वो समगरी के तरो पर दे सकता है, पर वो भी पूछ के, अगर हमारे पास नहीं होगी जरूरत, तो वो फिर अगले साल में योगदान दे सकता है, तो ऐसे मंदिर में कोई पर्ची निक बंदिर का बंदारह कोुछ नाहीं वही बंदारे लगाते हैं है ब्येंड बाद्गे बजाते हैं यहांि जैसे पिछली वार जिग्रता ऊन्हीन स्वादु एड़ा भ कि जो सेवा दार है वह सारे मिलकर यहांग फें पजमants अब बारती समॉन भारल चुंप